साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, उम्मीद है एकदम फर्स्ट क्लास होंगे। RPF Exam Date जिसका आप लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, जो आपके लिए वैकेंसी निकाली गई है छियालीस सौ साठ पदों के आसपास, इसकी एग्ज़ाम की डेट कब आने वाली है? देखिए, इससे पहले दो वैकेंसी आई थी, एक आई थी एएलपी की असिस्टेंट लोको पायलट की और एक आई थी टेक्नीशियन की। ये दोनों ही जो पोस्ट हैं इससे पहले आई थी और एएलपी की पोस्ट आई थी लगभग पाँच हज़ार के आसपास, जिस भर्ती को बाद में बढ़ा के लगभग अठारह हज़ार के आसपास कर दिया गया। तो ऐसे में एक सवाल आपके दिमाग में ये भी आता है कि जो आरपीएफ के छियालीस सौ साठ पोस्ट आए हैं, क्या ये इंक्रीज होने वाले हैं? तो बिल्कुल जी हाँ, ये इंक्रीज़ होने वाले हैं और लगभग ये जो पोस्ट पहुंचेंगी वो पंद्रह हज़ार के आसपास पहुंचेंगी, क्योंकि रेलवे का यही फंडा रहता है, पहले ये पोस्ट कम लाता है उसके बाद में उसी में इंक्रीमेंट कर देता है। इससे पहले भी कई बार ऐसा देखने को मिला है। तो लगभग जो आपकी वैकेंसी है वो छियालीस सौ साठ ना होके और ये वैकेंसी पंद्रह हज़ार के आसपास हो जाएगी। और इसके जो एग्ज़ाम की डेट है वो कब तक कराई जा सकती है, यानी कि एग्ज़ाम कब तक हो सकता है। देखिए, जो एएलपी के लिए जो एग्ज़ाम की डेट है वो बोर्ड के द्वारा बोला गया है कि सितंबर में एएलपी के लिए है ना जो एग्ज़ाम है वो कराया जा सकता है। सितंबर और अक्टूबर तक आप लोग मान के चलिएगा कि सितंबर और अक्टूबर में एएलपी और टेक्नीशियन की जो पोस्ट है इसके लिए एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जा सकता है। फिर उसके बाद आएगा आपका नंबर। आपका जो एग्ज़ाम है RPF Constable और आरपीएफ एसआई का, वो लगता है कि जैसे नवंबर और दिसंबर में, यानी नवंबर और दिसंबर में कंडक्ट कराया जाएगा आरपीएफ का एग्ज़ाम। देखिए, अगर आप लोग भी इस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों को ये जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। तो मैं एक बार इस स्क्रीन को थोड़ा साफ़ कर देता हूँ ताकि अच्छे से आप लोगों को समझ में आ सके कि अभी आपको एग्ज़ाम में क्या-क्या परफॉर्मेंस करना और एग्ज़ाम के आधार पे ही आगे की मंजिल आपकी तय होती है इसमें, ठीक है ना। एग्ज़ाम ही बताता है कि आगे आप लोग जाएंगे कि नहीं। देखिए, एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहने वाला है। आपसे आपके एग्ज़ाम में लगभग एक सौ बीस सवाल पूछे जाने। कितने सवाल? एक सौ बीस सवाल। ये एक सौ बीस सवाल कहाँ कहाँ से रहेंगे? पचास सवाल इसमें जीके से रहेंगे, पचास नंबर मिलेंगे, और इसमें मैथ से पैंतीस सवाल रहेंगे, रीजनिंग से भी पैंतीस सवाल रहेंगे, यानी कि एक सौ बीस सवाल आपको पूछे जाएंगे, एक सौ बीस आपको मिनट दी जाएंगी, यानी नब्बे मिनट में आप लोगों को हल करना होगा। वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग भी इसमें रहती है, यानी नकारात्मक अंकन भी इसमें दिया हुआ है। पहले आपका एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम के बाद में फिर आपको फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, हाइट वगैरह नापने के लिए बुलाया जाएगा। देखिए, अगर मैं बात करता हूँ you R O B C है ना और ई डब्ल्यू एस वगैरह की, तो इसके लिए हाइट चाहिए मेल कैंडिडेट को एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, फीमेल कैंडिडेट को एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर के आसपास। और जो चेस्ट है वो केवल मेल को चाहिए, फीमेल को इसकी रिक्वायरमेंट नहीं होती है। बिना फुलाव के 80 और फुलाव सहित 85 सेंटीमीटर इसकी जो चेस्ट है वो होनी चाहिए। यूआर और ओबीसी कैंडिडेट, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट। वहीं बात करते हैं एससी एसटी की, तो 160 सेंटीमीटर हाइट चाहिए मेल को, फीमेल को एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट। और इनको कोई मतलब, आ, मतलब इनको छिहत्तर पॉइंट दो से इक्यासी पॉइंट दो इसमें चेस्ट की रिक्वायरमेंट रहती है। और यहाँ गोरखा है ना, और ये आपके गहड़वाल इत्यादि जो होते हैं, इनको एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर हाइट चाहिए मेल कैंडिडेट, फीमेल एक सौ पचपन सेंटीमीटर हाइट चाहिए। थोड़ा सा लंबा मांगा जाता है इनको, फीमेल को। और वहीं पर बात करता हूँ छाती की, तो वो लगभग 80 से 85 चाहिए। देखिए अगर दौड़ की बात करते हैं तो एक मतलब 1600 मीटर की दौड़ कांस्टेबल से मांगी जाती है, जिसमें 5 मिनट 45 सेकंड का समय दिया जाता है। कांस्टेबल फीमेल से जो मांगी जाती है वो 800 मीटर की दौड़ 3 मिनट 40 सेकंड का समय दिया जाता है। मेल कैंडिडेट को 14 फुट लंबा कूदने के लिए बोला जाता है और फीमेल कैंडिडेट को 9 फीट लंबा कूदने के लिए बोला जाता है। हाई जंप यानी ऊंचा कूदने के लिए मेल कैंडिडेट को 4 फुट और फीमेल कैंडिडेट को 3 फुट ऊंचा कूदने के लिए बोला जाता है। वहीं बात करते हैं सब इंस्पेक्टर की, तो सब इंस्पेक्टर में 1600 मीटर का जो समय है वो 6 मिनट 30 सेकंड दिया जाता है, है ना, मेल कैंडिडेट को। फीमेल कैंडिडेट को सब इंस्पेक्टर के लिए 4 मिनट दिया जाता है। लॉन्ग जंप 12 फीट कुदाया जाता है मेल से, 9 फीट कुदाया जाता है फीमेल से। और हाई जंप मेल कैंडिडेट से 3 फीट 9 इंच तक कुदाया जाता है और फीमेल कैंडिडेट से 3 फीट तक कुदाया जाता है। तो ये इसका फिजिकल का जो पैटर्न है वो रहेगा। और आपके एग्ज़ाम की जो डेट है वो लगभग नवंबर दिसंबर बनती है, तो आप लोग इस हिसाब से अपनी तैयारी कर सकते हैं दोस्त।